Hello friends, welcome back to my channel Nishi evergreen topics. Friends, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों के चर्म रोग से रिलेटेड। अगर आपके बच्चे को फोड़े फुंसी दाद हो गया है, खाज खुजली हो गई है, तो उसके लिए आपको क्या उपाय करने चाहिए। देखिए, स्किन की जो भी प्रॉब्लम है ए टू जेड, इस सभी का उपाय मैं इस वीडियो में बताऊंगी, वो भी बिल्कुल घरेलू तरीका। तो जैसे बच्चों को या बड़ों को स्किन में प्रॉब्लम हो जाती है, पूरे शरीर पर फुंसियाँ निकल जाती हैं, सिर पर, पूरी फुल बॉडी पर, तो उसे में ऐसे में आपको क्या उपाय कर सकते हैं, तो इस वीडियो में लास्ट तक आप ज़रूर बने रहिए। अगर खुजली हो गई है तो आप एलोवेरा स्किन पर लगा सकते हैं और खिला खिलाएं, और नीम का जूस भी पिला सकते हैं और गिलोय भी खिलाएं। ये बहुत ही बहुत बढ़िया स्रोत है स्किन या चर्म रोग से संबंधित जो परेशानी होती है उसे सही करने में बहुत रामबाण इलाज है ये चीज़ें। अगर आपके घर पर ये चीज़ें उपलब्ध नहीं हैं और दाद खाज खुजली या फोड़े फुंसी से प्रॉब्लम हो रही है तो आपको मैं एक और चीज़ बता देती हूँ जिससे आप मार्केट से आसानी से आपको उपलब्ध भी हो जाएगी और आप उसे अच्छे से यूज कर लेंगे बहुत ही कम अमाउंट में। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो में देख सकते हैं कायाकल्प वटी, ये बहुत ही अच्छा स्रोत है आपके नीम, एलोवेरा और गिलोय और भी बहुत सारे इन औषधि हैं इसमें जो हमारी त्वचा के लिए, चर्म रोग के लिए रामबाण इलाज है। ये बहुत ही बढ़िया है। ये पतंजलि की आपको शॉप पर मिल जाएगी। और एक कायाकल्प तेल आता है, वो आप स्किन खुजली के लिए लगा सकते हैं या स्किन की जो प्रॉब्लम है कायाकल्प तेल को लगाएं और इस कायाकल्प वटी को खाएं। और बच्चों को अगर खिलाना है, उन्हें ये प्रॉब्लम हो गई है दाद खाज खुजली की, तो बच्चों को भी आप ये खिलाएं। और बच्चों को आप दिन में सुबह आधी, अगर आपका बच्चा एक साल का से बड़ा है तो सुबह आधा गोली और शाम को आधी गोली इस तरह से दें। और अगर आप बड़े लेना चाहते हैं तो आप ये रहा, दिन में दो गोली लेनी है आपको, एक सुबह और एक शाम, खाना खाने से पहले। और सब आपको इस बोतल पर लिखा हुआ मिल जाएगा। ये मैंने खुद यूज करा है, मेरे बच्चे को दाद था और दाद बार बार हो जाता था। अगर मैं कोई और घरेलू तरीके या कोई मेडिकल दवाई खिला रही थी वो ख़त्म हो जाता था, फिर बार बार हो जाता था। जब मुझे इसके बारे में पता चला तो मैंने इसको लाकर खिलाया, एक ही बार में बिल्कुल सारा दाद ख़त्म हो गया और कुछ भी अब दोबारा नहीं हुआ है दोबारा। या स्किन पर बच्चों को दाने बन जाते हैं उसके लिए भी, मतलब मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये स्किन के लिए रामबाण इलाज है, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है इसके। दाने हों, खुजली हो, फोड़े फुंसी हो, आप इसको खिलाइए क्योंकि ये अंदर से खून को साफ कर करती है।
और खून साफ होगा तो आपके चर्म रोग अपने आप ही ख़त्म हो जाएंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। यह मैंने पहले वीडियो में बताया, आप एलोवेरा, नीम या गिलोय, ये भी तीनों अगर आपके पास घरेलू नुस्खों में उपलब्ध है तो आप इन्हें भी खिला सकते हैं। अगर ये नहीं है तो उस ये सबसे बढ़िया बेहतरीन उपाय है। और ये अमाउंट इसकी बहुत ही कम है, एट्टी रुपीज़ में ये आपको मिल जाएगी। और इसमें जो टैबलेट होती टैबलेट होती हैं वो भी बहुत सारी आती हैं, आप अच्छे से खा लेंगे और बच भी जाती हैं, काफ़ी सारी आती हैं और बहुत ही बढ़िया चीज़ है ये स्किन प्रॉब्लम के लिए। तो आप इसको लेकर आएँ। और एक बात और मैं कहना चाहती हूँ, अगर आपकी कोई और दवाई चल रही है या आपको और किसी और चीज़ की भी प्रॉब्लम है तो आप इसे अगर लेते हैं तो डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही लें, डॉक्टर से पूछ कर ही लें, अन्यथा इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इसे लेने में। या आपको किसी चीज़ से रिएक्शन है तो भी आप डॉक्टर की सलाह से पूछ कर ही इसको लें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।